इसके अलावा यहाँ पे कौन कौन सी स्कीमें चलती वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले आती है HDFC home loan, जिसमें अगर आपको कोई फ्लैट बाई करना है, कोई बंगलो बाई करना है, कोई प्रॉपर्टी वगैरह बाई करनी है फ्रॉम डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा, तो वो आप कर सकते हो। इसमें जो है वुमेन्स एप्लीकेंट अगर जो अप्लाई करते हैं उनको इंटरेस्ट में कंसेशन भी प्रोवाइड किया जाता है। और इस स्कीम में जो है ओनली इंडियन रेजिडेंट ही अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी नॉन रेजिडेंट इंडियन जो है एनआरआई वगैरह यहाँ से अप्लाई नहीं कर सकता इस स्कीम के थ्रू। यहाँ पे आपकी प्रॉपर्टी कॉस्ट का नाइन्टी परसेंट तक जो लोन है वो इस स्कीम में आपको प्रोवाइड करा जाता है। इसके बाद आता है आपका HDFC plot loan. अगर आपको प्लॉट के लिए कोई जमीन खरीदनी है या उस पर कंस्ट्रक्शन कराना है, उसके लिए जो है यहाँ पे HDFC plot loan आपको प्रोवाइड किया जाता है। फिर यहाँ पे जैसे बताया गया loans for purchase of a plot through direct allotment, allotment के द्वारा जो है आपको कोई प्लॉट वगैरह मिला होगा उसके लिए आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जाता है। कस्टमाइज रिपेमेंट ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। फिर यहाँ पे आपको मिल जाएगा expert legal and technical counselling आपको मिल जाएगी। इसके अलावा आता है यहाँ पे HDFC rural housing bank. अगर कोई मान लीजिए फार्मर वगैरह है, जैसे कि एग्रीकल्चरिस्ट हो गया, प्लांटर्स हो गया, हॉर्टिकल्चरिस्ट हो गया, डेयरी फार्मर्स हो गए, उनको कोई रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी खरीदनी है रूरल एरियाज में या अर्बन एरिया, मतलब गांव में खरीदनी है या आपको शहर में खरीदनी है, उसके लिए आपको इस स्कीम के थ्रू लोन प्रोवाइड किया जाता है। और जो एग्रीकल्चरिस्ट होंगे जो यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई करेंगे उनको IT return जो है दिखाने की कोई जरूरत यहाँ पे नहीं होती है। और मैक्सिमम जो है एग्रीकल्चर जो है वो 20 साल के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। इसके बाद आता है आपका HDFC reach home loan, जिसमें आपको loan for purchasing a new और एग्जिस्टिंग होम के लिए लोन प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पे जो सैलरीड इंडिविजुअल है उनके लिए मिनिमम सैलरी अगर दस हजार रुपए है तो आप इस स्कीम के थ्रू home loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। वहीं सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए दो लाख ईयरली की आपकी इनकम होनी चाहिए। इसमें आपको प्लॉट के लिए, प्लॉट अगर आपको कोई परचेस करना उसके लिए भी आपको लोन प्रोवाइड किया जाता है, कंस्ट्रक्शन कराना उसके लिए भी लोन प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा आते हैं आपके होम इंप्रूवमेंट लोन हो गया, होम एक्सटेंशन लोन हो गया। तो इसमें अगर आपको अपने घर, जो आपका कोई एग्जिस्टिंग घर है उसमें रिनोवेशन ये कराना है, इंप्रूवमेंट कराना है, या जो है ग्राउंड फ्लोर बना हुआ है फर्स्ट फ्लोर बनवाना है, उसके लिए आपको लोन वगैरह यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है मैक्सिमम बीस साल के लिए। और वुमेन्स के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन भी प्रोवाइड किया जाता है इस स्कीम में। इसके अलावा HDFC top up loan आता है। अगर आपका मान लीजिए कोई एक पहले से लोन चल रहा है उसके ऊपर एक और लोन आपको लेना है, जो भी सैलरीड होंगे और सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे उनको मैक्सिमम देखिए पचास लाख तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है इस स्कीम में। और ये आप जो अप्लाई कर सकते हो, मान लीजिए आप जो आपका पहला लोन होगा, जो आपका पहला चल रहा होगा, उसके बारह मंथ के बाद जो है HDFC top up loan भी आप जो है अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। फिर यहाँ पे बैलेंस ट्रांसफर भी आप करा सकते हो, किसी अदर बैंक से आपको HDFC bank में अपना home loan ट्रांसफर कराना वो आप करा सकते हो। फिर यहाँ पे एनआरआई home loan चलता है, जो कि आपके नॉन रेजिडेंट इंडियन होते हैं, जो बाहर के होते हैं, उनको अगर इंडिया में रह के कोई प्रॉपर्टी वगैरह बाई करनी है तो उसके लिए जो है ये स्कीम चलती है। तो ये देखिए HDFC बैंकों में ये स्कीमें चलती हैं जिसको आप चेकआउट कर सकते हो यहाँ पे।